हई विलकूम्ट्स तो अचनल लॉर्न तो सकसीद आज हम सेखेंगे हाउ तो ड्राउ वलॉसी राइंगल फॉर तर्बाइन्स तर्बाइट के जो ब्लेड होते है वो curved shape में होते हैं और इन ब्लेड वो मुफ करने के लिए हम अपना water jet का use करते हैं water jet निकलता है अपने nozzle में से तो हम उस nozzle से उस water jet को strike करेंगे अपने इस blade पर ताकि यह blade move करेंगा, rotate करेंगा और last minute में power generate होगा तो जब यह velocity निकल रही है water jet से, water jet की जो velocity है nozzle से जब निकल रही है तो वो होती है V1 velocity inlet triangle पे सभी notation का हम 1 से denote करेंगे और outlet triangle पे सभी notation का हम 2 से denote करेंगे तो initial velocity जो nozzle से निकल रही है वो V1 होगी और वो होगा at an angle alpha but क्योंकि यह blade motion में है तो यहां पर posture posture उसकी velocity change जादेगी तो यह change velocity से अंदर strike करेंगा और वो change velocity को हम denote करते है Vr1 Vr1 नहीं कि उसकी relative velocity क्योंकि अब यह अंदर strike करते हैं relative velocity strike करेगा और उसका angle हो जाएगा theta यह जो horizontal component है इस V1 का, it is called as Vw1 जो कि उसे बलते है whirl component of velocity और यह होता है जो vertical component वह होता है Vf1 this is called as flow component of that velocity whirl component horizontal move करता है और flow component vertical में उसे push करता है तो अब यहां पर अपना blade का surface है, curve surface यह हम assume करते है कि यह smooth है ताकि इसमें कुछ friction losses नहीं हो रहे तो अब यह velocity अंदर जा रही है Vr1 Vr1 जे अंदर गया तो बाहर हो निकलिएगा और वह बन जाएगा 250 वह बेर हाइगा rxis Vr1 के लिए angle का theta तो बाहर उसका angle बन जाएगा Vr2 पर बन जाएगा 5 and V1 अंदर गया तो बाहर भी आएगा तो वह आजाएगा V2 यहां पर यह हो गया V2 V1 के लिए अंगल α यह तो V2 के लिए अंगल बीटा होगा यहाँ पर आपका इस टिप से आलफा वाले टिप से 90 दिपर के अंगल तक का डिसंस VW1 था तो यहाँ पर आउटलेट पर बीटा वाले टिप से 90 दिपर का जो डिसंस है वो हो जाएगा VW2 यहां पर यह जो चीज है, यह इतना vertical distance, इतना वर्यासिटी अट आउटलेट, यानि कि VF2, फिर लास्ट में आपका यह पूरा distance विल भी यह यूटू, इतना वर्यासिटी अट आउटलेट, यहां पर यह इतना वर्यासिटी अट इनलेट, यहां पर यहां पर आउटलेट पर तीन तरह के triangles बनते हैं, वो depend करदा बीटा पर, कि बीटा कितने degrees का है, तो अगर बीटा इस लेस दन 90, तो आपका यह triangle बनता है, फिर आता बीटा इकोल दो 90, अब बीटा ग्रेटा ग्रेटा दन 90, अब उसमें difference का है, वो देखते है, वेन बीटा इस इकोल स्टो 90, तो आपका triangle कुछ ऐसा बनता है, कि यह आपका triangle है, जहां पर यह आपका क्या है, अंदर गया था VR1, तो बाहर निकले का VR2, यह आपका VR2 है, VR1 अलफा टीटा पर था, और VR2 क्या हो जाएगा, 5, तो यहाँ पर यह आया 5, यह आपका VF2 है, VF2 अन VF1, हमेशना 90 डिग्रीज पर होते है, तो यह VF2 है 90 डिग्रीज पर, अब यहाँ पर, क्योंकि बीटा 90 है, बीटा 90 है मतलब यह V2, जो component है, वो 90 पर आ जाएगा, तो यह VF2 पर coincide करेगा, यानि कि आपका यहाँ पर VF2 will be equal to V2, तभी तो आपका यहाँ पर यह बीटा equals to 90 हो गया, अब इस केस में, अब बीटा की वज़े से ही VW2 आया था, तो बीटा equal to 90 हो जाने के वैसे, VW2 का वाल्यू 0 हो जाएगा, और यह डिसंस आपका आजाएगा U2, तो यहाँ पर change क्या होता है, कि जब बीटा equal to 90 होता है, तो आपका VW2 0 हो जाता है, अब थर्ड केस का है, वें बीटा is greater than 90, वें बीटा is greater than 90, उस केस में, आपका ट्राइंगल कुछ ऐसा बनता है, यहाँ पर आपका जो इनिशल अंदर गया है, बाहर निकला है, अंदर गया था क्या, VR1 वेलासिटी से गया था, तो बाहर निकलेगा, VR2 वेलासिटी, इस VR2, अंगल क्या था, अंगल फाइए VR2 के लिए, तो यहाँ पर अंगल आगया, और यह आपका क्या है, फ्लोव वेलासिटी, VF2, 90 दिवीज पर, अंगल बीटा क्या है, बीटा अप ग्रेडर दन 90 है, तो आपका V2 इस तरफ बाहर निकला है, तो यह जो बीटा है, इस यह बीटा, जो कि है ग्रेडर दन 90, ग्रेडर दन, इस ग्रेडर दन 90, तो यहाँ पर फरक क्या पड़ा, यहाँ पर फरक यह पड़ता है, कि आपका, अब की बार, जो VW2 है, वो यहाँ से, यहाँ दर कर देसंस है, VW2, एंड यूटू क्या जगा, यूटू पूरा यहाँ से, यहाँ दर कर देसंस, इने VW2 बाहर की तरफ होगा, एंड एकोल तो 90 पर VW2 जीरो होगा, तो यह हमें तीन बेसिक चीजे पता होनी चाहिए, क्योंकि जब क्वेस्टन आता है, तो उससे हमें समझता है, कि अपना ट्राइंगल कैसा बनेगा, या कभी-कभी जब हम solve परते है, तो हमें यह VW2 की value negative आजाती है, अगर value negative आई है, वो कब आती है, कि जब आपने triangle यह draw किया है, less than 90 का, and solve को ने पर VW2 की value negative आई है, तो वो negative value indicate करता है, कि आपने यह triangle गलर draw किया है, वहाँ पर beta less than 90 नहीं था, इसलिए और negative value आई है, तो हमें वो triangle change करके, हमें greater than 90 का बनाना होता है, तो friends, आप लोग ने सीख लिया होगा, कि हम कैसे draw करता है, velocity triangles for turbines, अगर दोस्तों, तो आप लोग को मेरा वीडियो अच्छा लगा है, तो please इसे like कीजे, अपने दुसरे शेयर कीजे, और साथे साथ मेरे चानल को subscribe भी कीजे, thank you,